हेलो फ्रेंड्स मैं धर्मेंद्र अपने यूट्यूब चैनल Amazing Pathshala में आप लोगों का पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों के लिए अंग्रेजी के कुछ महत्वपूर्ण शब्दों के अपोजिट वर्ड को लेकर आया हूं। अर्थात दोस्तों आज हम लोग कुछ महत्वपूर्ण विलोम शब्दों का स्टडी करने वाले हैं। तो दोस्तों इससे पहले हम लोगों ने इससे संबंधित बहुत सारे वीडियो को अध्ययन कर लिया है, तो जिन साथियों ने उन videos को नहीं देखा है तो आप लोग मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके videos को वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए बगैर समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहला वर्ड है आप लोगों के लिए एग्जिट। तो दोस्तों एग्जिट मतलब होता है निकास अर्थात बाहर निकलना, और इसका दोस्तों अपोजिट हो जाएगा एंट्रेंस अर्थात प्रवेश करना। नेक्स्ट है दोस्तों फाइनल। तो दोस्तों फाइनल का जो अपोजिट वर्ड होगा वह दोस्तों फर्स्ट होता है। तो दोस्तों फाइनल मतलब आखिरी होता है और फर्स्ट मीन्स पहला होता है। नेक्स्ट है फाइंड। तो दोस्तों फाइंड मीन्स एक तरह से पाना या खोज करना होता है, और इसका दोस्तों अपोजिट हो जाएगा लूज अर्थात खो देना या फिर गंवा देना। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि है फिनिश। तो दोस्तों फिनिश का अपोजिट वर्ड बिगिन होता है। दोस्तों फिनिश मतलब समाप्त करना और बिगिन मतलब प्रारंभ करना। नेक्स्ट है फिनिश। तो दोस्तों फिनिश का एक और अपोजिट आपका स्टार्ट होता है। दोस्तों फिनिश मतलब समाप्त करना या अंत करना, और दोस्तों इसका अपोजिट हो जाएगा स्टार्ट करना अर्थात शुरू करना। नेक्स्ट है फर्स्ट। तो दोस्तों फर्स्ट का अपोजिट वर्ड फाइनल होता है या लास्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट मीन्स पहला और फाइनल मतलब अंतिम या आखिरी होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि है आप लोगों के लिए फिक्स। तो दोस्तों फिक्स मतलब जमाना या ठीक करना होता है, और इसका दोस्तों उल्टा हो जाएगा ब्रेक। ब्रेक मीन्स तोड़ना होता है। नेक्स्ट है फ्लैट। तो दोस्तों फ्लैट मतलब चपटा या समतल है ना, और इसका दोस्तों अपोजिट हो जाएगा हिली। हिली मतलब दोस्तों पहाड़ी युक्त अर्थात ऊबड़ खाबड़ जो समतल न हो। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि है एंजॉय। तो दोस्तों एंजॉय मीन्स आनंद लेना, और इसका दोस्तों अपोजिट हो जाएगा हेट। तो दोस्तों एंजॉय का अपोजिट हेट हो जाएगा, जिसका मतलब दोस्तों घृणा करना या नफरत करना होता है। नेक्स्ट है एंटर। तो दोस्तों एंटर का अपोजिट वर्ड लीव हो जाएगा। तो दोस्तों एंटर मतलब प्रवेश करना और लीव मतलब छोड़ना अर्थात चले जाना। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है एंट्रेंस। तो दोस्तों एंट्रेंस का अपोजिट वर्ड एग्जिट होता है। दोस्तों एंट्रेंस मतलब प्रवेश करना और एग्जिट मतलब निकास अर्थात प्रवेश और निकास। ठीक है दोस्तों, इसका हिंदी हो जाएगा। नेक्स्ट है इक्वल। तो दोस्तों इक्वल का जो अपोजिट वर्ड होगा डिफरेंट हो जाएगा। इक्वल मतलब दोस्तों समान एक जैसा और डिफरेंट मतलब अलग अलग या भिन्न होता है। नेक्स्ट है इवन। तो दोस्तों इवन का अपोजिट ओड हो जाएगा। दोस्तों इवन मतलब आ, कह सकते हैं बराबर या सम है ना, इसका अपोजिट हो जाएगा विषम अर्थात ओड मीन्स क्या होता है विषम। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं मित्रों, जो कि है एक्साइटेड। तो दोस्तों एक्साइटेड का अपोजिट वर्ड काम होता है। तो दोस्तों एक्साइट एक्साइटेड मीन्स होता है उत्तेजित हो जाना, है ना। और दोस्तों इसका उल्टा हो जाएगा काम मीन्स अर्थात शांत होना या शांति रखना, ठीक है। नेक्स्ट है एक्साइटिंग। तो दोस्तों एक्साइटिंग का अपोजिट वर्ड बोरिंग हो जाएगा। दोस्तों एक्साइटिंग मतलब होता है कि आनंददायक, आकर्षक या मनोहर या कह सकते हैं कि उत्तेजक, है ना। और इसका दोस्तों क्या हो जाएगा, बोरिंग मतलब उबाऊ, अर्थात जो आपको कहीं ना कहीं एंटरटेनमेंट न करे। नेक्स्ट है एक्सक्लूड। तो दोस्तों एक्सक्लूड का अपोजिट वर्ड इंक्लूड होता है। दोस्तों एक्सक्लूड मतलब होता है बाहर निकालना, अर्थात शामिल नहीं करना, और इंक्लूड मतलब दोस्तों अंदर करना अर्थात शामिल करना, ठीक है दोस्तों, एक्सक्लूड और इंक्लूड। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है फ्लोर। तो दोस्तों फ्लोर मीन्स फर्श होता है, इसका अपोजिट हो जाएगा दोस्तों सीलिंग, ठीक है दोस्तों, सीलिंग मतलब छत होता है। नेक्स्ट है फॉलो। तो दोस्तों फॉलो का अपोजिट वर्ड लीड होता है। तो दोस्तों फॉलो मतलब अनुसरण करना है, पीछे पीछे चलना होता है, और इसका दोस्तों लीड मतलब कह सकते हैं नेतृत्व करना अर्थात आगे आगे चलना। नेक्स्ट है यहाँ पे दोस्तों ये हो जाएगा आपका एफ हो जाएगा, यानी फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। फॉरवर्ड मीन्स मना करना, इनकार करना, और फॉरवर्ड का दोस्तों अपोजिट वर्ड अलाउ होता है। दोस्तों फॉरवर्ड मीन्स मना करना, अलाउ मतलब अनुमति देना। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों जो कि है फार्म। तो दोस्तों फार्म का अपोजिट डिस्ट्रॉय हो जाएगा। दोस्तों फार्म मतलब होता है रूप देना या फिर निर्माण करना या बनाना होता है, और इसका दोस्तों अपोजिट हो जाएगा डिस्ट्रॉय। डिस्ट्रॉय मतलब दोस्तों नष्ट करना या कह सकते हैं कि समाप्त करना। नेक्स्ट है फॉर्चून। तो दोस्तों फॉर्चून का अपोजिट वर्ड बैड लक हो जाएगा। दोस्तों फॉर्चून मतलब भाग्य होता है और बैड लक मतलब दुर्भाग्य, अर्थात जिसका लक बैड हो अर्थात बुरा हो, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है फ्रेश। तो दोस्तों फ्रेश का अपोजिट ओल्ड या स्टाल हो जाएगा। दोस्तों फ्रेश मतलब जैसे ताज़ा होता है और इसका दोस्तों स्टाल हो जाएगा अर्थात बासी, जैसे ताज़ा और बासी होता है ना, फ्रेश का स्टाल है। या दोस्तों अगर फ्रेश मतलब जैसे ओल्ड के संदर्भ में लेंगे तो फ्रेश मतलब नया है ना, और ओल्ड मतलब पुराने से मतलब है। नेक्स्ट दोस्तों हार्वेस्ट। तो दोस्तों हार्वेस्ट का अपोजिट प्लांट हो जाएगा। दोस्तों हार्वेस्ट मतलब होता है फसल काटना और प्लांट मतलब होता है पौधा लगाना अर्थात रोपाई करना, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट वर्ड है हेल्थ। तो दोस्तों हेल्थ का अपोजिट वर्ड डिजीज होता है, ठीक है दोस्तों। हेल्थ का अपोजिट क्या होता है, डिजीज होता है। और दोस्तों हेल्थ मतलब स्वास्थ्य होता है और डिजीज मतलब दोस्तों रोग या बीमारी होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों जो कि है हेल्दी। तो दोस्तों हेल्दी, हेल्दी का अपोजिट वर्ड इल होता है। दोस्तों हेल्दी मतलब स्वास्थ्य होता है, है ना, जो स्वस्थ होते हैं उसे हेल्दी कहा जाता है, और दोस्तों इल मतलब रोगी या बीमारी कह सकते हैं। नेक्स्ट है हेवन। तो दोस्तों हेवन का अपोजिट वर्ड हेल होता है। दोस्तों हेवन मीन्स स्वर्ग और हेल मीन्स नरक होता है। नेक्स्ट है हैवी। तो दोस्तों हैवी का अपोजिट वर्ड लाइट होता है। दोस्तों हैवी मीन्स भारी होता है और लाइट मीन्स हल्का, ठीक है दोस्तों। लाइट का अर्थ यहाँ क्या होगा, हल्का।
नेक्स्ट वर्ड है हेल। तो दोस्तों हेल का अपोजिट हेवन हो जाएगा, अभी जो कि हम लोगों ने अध्ययन किया। तो दोस्तों हेल मतलब नरक और हेवन मतलब स्वर्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है होस्ट। तो दोस्तों होस्ट का अपोजिट गेस्ट होता है। तो दोस्तों हेस्ट मतलब होस्ट वो होता है दोस्तों जिनके घर कह सकते हैं गेस्ट आते हैं, जिनके घर मेहमान आते हैं दोस्तों उन्हें होस्ट कहा जाता है। उसकी हिंदी दोस्तों मेजबान होता है और गेस्ट का क्या होगा, मेहमान होगा। नेक्स्ट है ह्यूज। तो दोस्तों ह्यूज का अपोजिट वर्ड टिनी होता है। दोस्तों ह्यूज मतलब विशाल अर्थात बहुत बड़ा, और दोस्तों टिनी मतलब छोटा या बौना भी कह सकते हैं। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट ह्यूमन। तो दोस्तों ह्यूमन का अपोजिट वर्ड एनिमल हो जाएगा। तो ह्यूमन मतलब मानव होता है, एनिमल मतलब जो तो जानवर, अर्थात मानव का जानवर हो जाएगा या फिर कह सकते हैं मनुष्य का जानवर होगा। नेक्स्ट है ह्यूमन। तो दोस्तों ह्यूमन का अपोजिट वर्ड क्रूएल होता है। तो दोस्तों ह्यूमन मतलब जो क्रूर हो, अर्थात जिसमें कह सकते हैं कि सॉरी दोस्तों ह्यूमन का मतलब होता है उदार, है ना। सॉरी दोस्तों ह्यूमन का मतलब उदार होगा, जो कृपा कृपालु हो, और इसका दोस्तों अपोजिट हो जाएगा क्रूल, अर्थात कह सकते हैं कि निर्दयी। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि है ह्यूमिड। दोस्तों ह्यूमिड का अपोजिट ड्राई होता है। दोस्तों ह्यूमिड मतलब नमी युक्त या गीला भी होता है, इसका दोस्तों अपोजिट ड्राई अर्थात सूखा हो जाएगा। नेक्स्ट है हंग्री। तो दोस्तों हंग्री का अपोजिट थर्स्टी होता है। दोस्तों हंग्री मतलब भूखा और थर्स्टी मीन्स प्यासा होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हस्बैंड। तो दोस्तों हस्बैंड का अपोजिट वर्ड वाइफ होता है। तो दोस्तों हस्बैंड मीन्स पति और वाइफ मीन्स पत्नी होता है। नेक्स्ट इन फ्रंट ऑफ। तो दोस्तों इन फ्रंट ऑफ का अपोजिट बैक हो जाएगा। दोस्तों इन फ्रंट ऑफ में सामने होता है और बैक मतलब पीछे। नेक्स्ट इग्नोर। तो दोस्तों इग्नोर का अपोजिट नोटिस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इग्नोर मतलब होता है ध्यान न देना, उपेक्षा करना, और नोटिस मतलब दोस्तों ध्यान देना। अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है इम्पोर्ट। तो दोस्तों इम्पोर्ट का अपोजिट एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इम्पोर्ट मतलब होता है कि आयात करना, अर्थात जब हम बाहर से कोई चीज़ें मंगाते हैं दोस्तों इसको इम्पोर्ट कहा जाता है। और दोस्तों जब कोई चीज़ हम मतलब अपने देश से या दूसरे जगह भेजते हैं तो इसे एक्सपोर्ट कहा जाता है, यानी इम्पोर्ट का आयात और एक्सपोर्ट का निर्यात हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है इन। तो दोस्तों इन का अपोजिट आउट होता है। दोस्तों इन मीन्स अंदर, आउट मीन्स बाहर। नेक्स्ट इंक्लूड। दोस्तों इंक्लूड का अपोजिट एक्सक्लूड हो जाएगा। दोस्तों इंक्लूड मतलब दोस्तों शामिल करना, एक्सक्लूड मतलब बाहर कर देना अर्थात निकाल देना। नेक्स्ट है लाइफ। तो दोस्तों लाइफ का अपोजिट डेथ होता है। तो दोस्तों लाइफ मीन्स जीवन होता है और डेथ का मृत्यु हो जाएगा। नेक्स्ट है लाइट। दोस्तों लाइट का अपोजिट यहाँ पे डार्क होगा। तो दोस्तों लाइट का यहाँ का मतलब कह सकते हैं कि हल्का नहीं बल्कि लाइट मतलब प्रकाश होता है, और दोस्तों यहाँ डार्क मतलब कह सकते हैं अंधेरा या गहरा भी होता है। नेक्स्ट है लाइक। तो दोस्तों लाइक का अपोजिट हैट हो जाएगा। दोस्तों लाइक मतलब पसंद करना, हैट मतलब घृणा करना या फिर कह सकते हैं कि नफरत करना। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि है लिटल। दोस्तों लिटल का अपोजिट बिग हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, लिटल मतलब छोटा होता है और बिग मीन्स बड़ा होता है। ये दोस्तों आकार की बात हो रही है, साइज की बात हो रही है। नेक्स्ट वर्ड देख रहे हैं फिर लिटल आया है, तो दोस्तों यहाँ पर लिटल का अपोजिट मच हो जाएगा। तो दोस्तों लिटल का यहाँ जो अर्थ होगा थोड़ा होगा और मच का अधिक हो जाएगा, अर्थात यहाँ पे क्वांटिटी की बात हो रही है। ठीक है, तो यहाँ क्वांटिटी की, यहाँ की साइज की बात हो रही है। नेक्स्ट है लीव। लीव दोस्तों, लीव मतलब जीवित रहना या लाइफ भी इसको पढ़ सकते हैं, और इसका मतलब दोस्तों डाई अर्थात मरना। ठीक है दोस्तों, जीवित रहने का उल्टा क्या हो जाएगा, मरना। नेक्स्ट है लॉन्ग। तो दोस्तों लॉन्ग का अपोजिट शॉर्ट होता है। लॉन्ग मीन्स दोस्तों लंबा और इसका अपोजिट शॉर्ट होगा, जिसका मतलब दोस्तों छोटा होता है, जिसे दोस्तों दीर्घ और लघु भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है लूज। तो दोस्तों लूज का अपोजिट वर्ड विन हो जाएगा। दोस्तों लूज मतलब होता है खोना अर्थात हार जाना। ठीक है दोस्तों, और इसका विन का मतलब हो जाएगा जीतना। नेक्स्ट, तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग इसमें सम्मिलित जितने भी महत्वपूर्ण शब्दों के Opposite words थे उसका दोस्तों हम लोगों ने काफ़ी अच्छे से हिंदी और अंग्रेज़ी में यानी दोनों भाषाओं में उसका दोस्तों काफ़ी अच्छे से अध्ययन किया है। तो दोस्तों ये आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी अगर हेल्पफुल हो, आपके vocab को, आपके English को इम्प्रूव करने में थोड़ा भी योगदान दे, तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों यदि आप लोगों ने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।